किस देती कि चुम्मा चाटी।
दिल्ली के स्पा सेंटर्स में एक्स्ट्रा सर्विसेज क्या होती हैं, जानने के लिए देखिए पूरा वीडियो। क्या वाकई में दिलवालों की दिल्ली बदल रही है बैंकॉक में? क्या भारत की सभ्यता और संस्कृति को नोच खाएंगी स्पा और पार्लर में मिलने वाली एक्स्ट्रा सर्विसेज? आखिर क्या है मसाज पार्लर में दी जाने वाली एक्स्ट्रा सर्विस के पीछे का राज? जानने के लिए हमारी इस वीडियो में बने रहिए, क्योंकि आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको दिल्ली में होने वाले उन कारनामों के बारे में बताएंगे जो मसाज पार्लर और स्पा की आड़ में किए जाते हैं। अब ये सारी चीजें क्या हैं और किस तरह से इस पूरे रैकेट को अंजाम दिया जाता है, इसे जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बलात्कार से लेकर चोरी और डकैती तक हर एक कांड दिल्ली में जितने ज्यादा हमें देखने को मिलते हैं, उतने शायद ही किसी और शहर में देखने को मिले। जुर्म की दुनिया में तो दिल्ली बेताज बादशाह है ही, लेकिन यहाँ पर अब जिस्म फरोशी का भी धंधा फलने फूलने लगा है। देह व्यापार का ये काला साया पूरी दिल्ली को अपनी गिरफ्त में ले रहा है। हर एक गले कूचे में आपको स्पा और मसाज पार्लर की भरमार नजर आएगी। पर दोस्तों, इन स्पा सेंटर्स के छोटे छोटे कमरों में बड़े बड़े राज दफन हैं, क्योंकि यहाँ पर मिलने वाली जो एक्स्ट्रा सर्विसेज हैं वो कुछ और नहीं बल्कि जिस्म फरोशी का वो गोरख धंधा है जहां पर मसाज के नाम पर हर वो चीज होती है जो कि नहीं होनी चाहिए। बहुत बड़ी संख्या में महिलाओं और लड़कियों को स्पा सेंटर की आड़ में इस धंधे में उतारा गया है। इस धंधे में काम करने वाली गृहिणियों से लेकर स्कूल कॉलेज तक जाने वाली हर कोई लड़की शामिल है। अब अगर आपको ऐसा लगता है कि ये सब कुछ चोरी चुपके होता है तो दोस्तों, यह आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी है। अब जाहिर सी बात है कि मसाज जैसी चीजें प्राइवेट में तो होती हैं, क्योंकि इंसान अपने कपड़े उतरवा कर ही मसाज करवाता है, और इसी चीज का फायदा उठाकर इन लोगों ने एक दूसरे ढंग से इसको इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। पर अब तो मेट्रो सिटी की चकाचौंध के पीछे छुपी ये काली हकीकत धीरे धीरे सबके सामने आ रही है। एक वक्त हुआ करता था जब मसाज पार्लर और स्पा वगैरह में एक्स्ट्रा सर्विसेज का मतलब बॉडी के मसाज के साथ साथ स्पेशल तरीके के तेल और मसाजिंग इक्विपमेंट का इस्तेमाल होता था, लेकिन अब यहाँ पर एक्स्ट्रा सर्विसेज का मतलब वो सर्विस है जिसे लेने के लिए लोग बहुत ही भारी संख्या में इस तरह के स्पा और मसाज पार्लर में जाते हैं। यही सबसे बड़ी वजह है कि अब ये धंधा खुल्लम खुल्ला हो रहा है। अब आप बोलेंगे भला वो कैसे? तो दोस्तों, जब स्पा या मसाज सेंटर का बोर्ड बाहर दिखाई देता है तो लोग मसाज कराने के लिए रिसेप्शन पर पहुंचते हैं। सामने मौजूद महिला या पुरुष कस्टमर का स्वागत करता है और उसे पानी ऑफर करता है और फिर बहुत ही प्यार और मासूमियत के साथ उससे कई सारे सवाल पूछे जाते हैं। असल में जो रिसेप्शन पर बैठा इंसान होता है वो ये जानने की कोशिश करता है कि क्या ये उस तरह का कस्टमर है जो हमारी जेब भर सकते हैं या फिर ये केवल मसाज करवाने आए हैं, क्योंकि अगर ये सभी के सामने अपनी सो कॉल्ड एक्स्ट्रा सर्विसेज का राज खोल देंगे तो इनका भांडा फूट जाएगा। इसलिए कस्टमर से बातें करके ये जानने की पूरी कोशिश करते हैं कि आखिर ये बंदा हमारे चंगुल में फंस पाएगा या नहीं। और बातों ही बातों में इशारों में ये भी पूछ लिया जाता है कि आप एक्स्ट्रा सर्विसेज लेंगे या फिर नॉर्मल सर्विस। अगर बंदा समझने वाला होता है तो वो समझ जाता है और फिर इनका काम आसान हो जाता है। हालांकि अगर कोई इंसान सीधा साधा होता है और वो सिर्फ अपने शरीर की थकान दूर करने के लिए जाता है तो वो बातों को बिना घुमाए सीधे अपनी बात रख देता है, जिससे मसाज पार्लर की आड़ में गोरख धंधा चलाने वाले ये लोग समझ जाते हैं कि ये हमारा असली कस्टमर नहीं है, इसलिए उसे जो मसाज चाहिए होती है उसे देकर रवाना कर दिया जाता है। वैसे अगर नियम कानूनों को देखा जाए तो ये नियम है कि किसी पुरुष का मसाज पुरुष ही करेगा, ठीक इसी तरह महिला का मसाज कोई महिला ही करेगी। लेकिन नियम कानूनों की मानता कौन है, खास करके तब जब काम बंद कमरे में हो और किसी को भी पता ना चले। आप लोगों ने क्राइम पेट्रोल और सावधान इंडिया जैसे शोज में ये देखा होगा कि जब कोई केस मसाज पार्लर में पहुंच जाता है तो वहां पर पार्लर वाले पुलिस को रूम के अंदर नहीं जाने देते। उसकी वजह यही होती है कि अगर वो उन्हें रूम के अंदर जाने देंगे तो उनका भांडा फूट जाएगा। अब भले ही अंदर केवल मसाज ही हो रहा हो, लेकिन निन्यानवे प्रतिशत ऐसा होता है कि किसी पुरुष का मसाज महिला कर रही होती है और ऐसे में अगर किसी पुलिस ने यह देख लिया तो नियम कानूनों के खिलाफ हो जाता है, जिसकी वजह से इन्हें जेल तक हो सकती है। इसीलिए पुलिस से ये बात छुपा कर रखी जाती है कि पुरुष का मसाज कोई महिला कर रही है और ये सारी चीजें नियम कानूनों को ताक पर रखकर की जाती हैं, जहां पर उल्टा लोगों से पूछा जाता है कि आप मसाज कराने के लिए किस महिला को चुनना पसंद करेंगे। पर इनका असली खेल तब शुरू होता है जब ये व्यक्ति रूम के अंदर जाता है और वहां पर जाते ही ये लोग अपना असली रंग दिखाते हैं। जहां पर मसाज करने आई महिला व्यक्ति से पूछती है कि आप एक्स्ट्रा सर्विसेज में क्या लेंगे, यानी कि इन लोगों ने हर एक चीज की अपनी अलग कैटेगरी बना रखी होती है। हालांकि ये सारी बातें कस्टमर को अंदर जाने से पहले पता नहीं होती हैं, उसे बस इतना पता होता है कि उसके साथ कुछ ना कुछ खास तो होगा, लेकिन उसको इस बात का कोई अंदाजा नहीं होता है कि आज उसकी जेब लूटने की पूरी तैयारी की जा चुकी है। और अगर कोई इंसान सीधा साधा और पैसे वाला नजर आता है तब तो ये लोग उससे और भी ज्यादा चार्ज करते हैं, जिसमें सामने वाले कस्टमर के आगे ऐसे ऐसे विकल्प रखे जाते हैं कि बेचारा बौखला जाता है कि आखिर करे तो करे क्या। पहले ये हुआ करता था कि मसाज सेंटर में केवल पैसे वाले और अमीर लोग जाते थे, लेकिन आजकल हर किसी के अंदर अय्याशी का ऐसा भूत सवार है कि आए दिन लोग मसाज सेंटर पहुंच जाते हैं। और इसमें कॉलेज स्टूडेंट्स की बहुत बड़ी संख्या है जो मसाज सेंटर में पहुंचकर खुद से लड़कियों को चुनने की बात करते हैं। और इस तरह के कस्टमर्स के लिए सभी लड़कियों को सामने खड़ा कर दिया जाता है और उन्हें ये सख्त हिदायत दी जाती है कि वो कस्टमर को केवल हेलो कहकर चार सेकंड के अंदर वापस चली जाएंगी। अब आप बोलेंगे कि केवल चार सेकंड्स का हेलो क्यों? तो दोस्तों, यहाँ पर ये लोग काफी साइकोलॉजिकल खेल खेलते हैं। अगर किसी कस्टमर के सामने मसाज करने वाली लड़कियों को ज्यादा देर तक रखा जाएगा तो वो काफी देर तक सोचेगा और पूरी प्लानिंग करेगा कि उसे क्या करना है और किस तरह का पैकेज लेना है। लेकिन अगर उसके सामने खूबसूरत लड़कियां अचानक से ही आकर चली जाएंगी तो पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाएगा और एक झलक देखने के बाद हड़बड़ाहट में बड़ा पैकेज ले लेगा। आप लोगों ने यह बात कई बार सुनी होगी कि बैंकॉक में मसाज के नाम पर इस तरह की चीजें बिल्कुल आम बात हैं, यहाँ तक कि लोग बैंकॉक में जाते ही इसलिए हैं ताकि वो वहाँ की रंगीन ज़िंदगी का मज़ा उठा सकें। लेकिन अब आपको इस तरह की चीज़ें करनी हैं तो उसके लिए हांगकांग जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दिल्ली, मुंबई मेट्रो सिटीज़ में ये सारी चीज़ें बहुत आम हो गई हैं। और अब ये हाल है कि कई सारे स्पा सेंटर्स बिना लाइसेंस के चल रहे हैं, यानी कि एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये सारी चीज़ें इतने बड़े पैमाने पर चलती हैं तो पुलिस इनका कोई कुछ क्यों नहीं पकड़ पाती? तो दोस्तों, आपको ये बात बता दूं और आपको मालूम ही होगी, क्योंकि ये बात कोई नई नहीं है। पुलिस को सारी बातें पता रहती हैं, पर वो कहते हैं ना कि गंदा है पर धंधा है। जिस तरह ये स्पा और मसाज पार्लर वाले लोग जिस फरोशी का धंधा करते हैं, ठीक उसी तरह पुलिस वाले ईमान का धंधा करते हैं, जिनके लिए अपने बैंक अकाउंट भरने से ज़्यादा ज़रूरी और कुछ नहीं है। इसलिए सारी चीज़ें जानने के बावजूद वो आंख बंद कर लेते हैं, क्योंकि उन्हें स्पा और मसाज पार्लर वाले लोग पैसे पहुंचाते रहते हैं और कई पुलिस वाले तो खुद यहाँ पर मसाज पार्लर की एक्स्ट्रा सर्विसेज लेने पहुंच जाते हैं। पर इन सब में सबसे ज़्यादा बर्बाद उन लड़कियों की ज़िंदगी होती है जिन्हें इन बड़े शहरों में नौकरी के बहाने लाया जाता है और इस तरह के कामों में लगा दिया जाता है। कई लड़कियां तो अपनी खुशी से धंधे में उतरती हैं, लेकिन ऐसी बहुत सी लड़कियां हैं जिन्हें ज़बरदस्ती बहला फुसला कर या फिर डरा कर इस काले धंधे में उतारा जाता है। दोस्तों, हम इस काली दुनिया के बारे में आपको जितना बताएंगे आप उतना ज़्यादा हैरान हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ बिना किसी दया के साथ छोटे शहरों से आई लड़कियों के साथ इतने जुल्म किए जाते हैं कि वो बेचारी थक हार कर इस धंधे में आ जाती हैं। आप बस इतना समझ लीजिए कि एक वक्त हुआ करता था जब लोग जिस फरोशी के काम को कोठे पर अंजाम देते थे, लेकिन अब इस काम के लिए नचनियों के कोठे की जरूरत नहीं है। स्पा और मसाज पार्लर जैसी हाई फाई जगहें शरीर के इस धंधे से पूरी तरह से घिर गई हैं, जो हमारे समाज को बुराइयों के दलदल में धकेले जा रही हैं। और एक दिन ये सब कुछ इतना ज़्यादा नॉर्मल हो जाएगा कि अपनी सभ्यता और संस्कृति के लिए पहचाना जाने वाला हमारा देश पूरी दुनिया के सामने शर्मसार हो जाएगा। अब आपका इस पर क्या कहना है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और इसी तरह की वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए हमारे चैनल fact mantra को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए शुक्रिया।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।